उन्नाव से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है दही चौकी की शूज फैक्टरी में शौट सर्किट से लगी भीशन आग उन्नाव के दही चौकी थाना छेतर के अंतरगत इंडस्ट्रियल एरिया में इसके शूस फैक्टरी में अचानक भीशन आग लग गई जिसके चलते अफरात तफरी का महौल बन गया है आनन्फानन में फायर सर्विस को फोन किया गया मौके पर पहुची फायर सर्विस की टीम ने आग बुझाने का काम शुरू किया लेकिन चम्डे का काम होने के चलते आग इतनी विबत्स रूप ले लिया कि कानपूर लखनव समेट आसपास के जिले से मिलाकर करीब एक दरजन फायर बिगेट की गाड़ियां बुलाई गई तब कहीं जाकर इस भयानक आग पर काबू पाया गया आपको बता दें कि इसके शूज कंपनी में बनने वाले शूज भारत के बाहर भेजे जाते थे कंपनी के मैनेजर विनीत ने बताया कि कंपनी में सब बड़ी बड़ी नामचीन शूज कंपनीयों के नाम का शूज बनाती थी और यूरोब, यूके, औस्टेलिया से ही पूरे वर्ड में शूज सप्लाई करती थी शौर्ट सर्किट से आग लग गई है और पूरा आकलन अभी कर पाना मुश्किल है परंतु 10 से 15 करोड का नुकसान हो गया है